जय श्री राम। दोस्तों, आज की वीडियो की 5 गाड़ियाँ सबसे डिफरेंट और शानदार रोड प्रेजेंस वाली गाड़ियों के बारे में बताने वाला हूँ, जो आपकी पर्सनैलिटी को भी शूट करती है और पॉकेट को भी। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। करें फर्स्ट पोजीशन में रखा है अलग गाड़ी को, जो टाटा की एक अल्ट्रोज गाड़ी जो प्रीमियम हैचबैक मानी जाती है, जो पेट्रोल के साथ सीएनजी में भी आती है, डेली यूज के लिए काफी पसंद की जा रही है। एक तो गाड़ी का इंटीरियर बहुत ही अच्छा है, दूसरा गाड़ी में सिटिंग कंफर्ट और ड्राइविंग कंफर्ट भी बेस्ट क्लास का मिलता है। वहीं 999 सीसी का एक पेट्रोल इंजन के साथ चौदह सौ सत्तानवे सीसी डीजल इंजन के साथ भी आती है। वहीं जिनको डीजल के साथ जाना है उनके लिए भी अलग अल्ट्रोज एक बेस्ट ऑप्शन है, क्योंकि डीजल इंजन के साथ कम पैसों की सबसे सुरक्षित गाड़ी है, जबकि गाड़ी की बिल्ड क्वालिटी पर कोई उंगली नहीं उठा सकता और 5 स्टार की क्रैश टेस्ट रेटिंग के साथ आती है, जिसके बाद स्विफ्ट, बलेनो और आई ट्वेंटी जैसी गाड़ियों से फार बेटर गाड़ी बन जाती है। इन अनसेफ गाड़ियों को खरीदकर बड़ी-बड़ी बातें करते हैं, लेकिन हकीकत में यह सभी गाड़ियाँ मिलकर भी अकेली अल्ट्रोज के आगे फेल है, जबकि अल्ट्रोज गाड़ी का इंजन काफी परफॉर्मेंस और पावरफुल है। माइलेज की बात करें तो गाड़ी से पेट्रोल में 22 तक, सीएनजी में 28 तक और डीजल के साथ 24 तक की माइलेज भी आसानी से मिल जाती है। इसके अलावा गाड़ी में 165 मिलीमीटर का ग्राउंड क्लियरेंस भी दिया जाता है और गाड़ी की कीमत साढ़े सात लाख से 12 लाख के बीच देखने को मिलती है। इसके बाद आती है रेनॉल्ट की ट्राइबर, जो कम पैसों में आने वाली एक हाईली एक्सपेक्टेड 7 सीटर गाड़ी बनती जा रही है। ऐसा भी नहीं है कि कम पैसों में आने के रीजन से गाड़ी में फीचर्स और क्वालिटी से कॉम्प्रोमाइज करना पड़ता है, कि सभी काम के कॉमन फीचर्स दिए जाते हैं और गाड़ी को काफी मजबूत भी बनाया गया है, जो आपको गाड़ी के नजदीक जाने से एंड ड्राइव करने से फील होता है, जिसको ग्लोबल एनके से 4 स्टार की क्रैश टेस्ट रेटिंग मिली हुई है। वहीं अगर आपको ज्यादा हार्ड ड्राइव करने का शौक नहीं है तो यह बजट सेगमेंट की 7 सीट अगर आपके लिए बेस्ट हो सकती है, जिसमें आप अपने छोटे परिवार को लेकर कहीं भी जा सकते हैं, जो कि फिलहाल काफी स्पेस और बल बनी हुई है। जबकि अगर माइलेज की बात करें तो कंपनी पेट्रोल के अंदर 20 की माइलेज क्लेम करती है, लेकिन एक्चुअल में 18 तक की माइलेज तो निकाल देती है, जिसका ऑन रोड प्राइस साढ़े छह लाख से 10 लाख तक जाता है, जो कम प्राइस में आने वाली इंडिया की फर्स्ट 7 सीटर वाली गाड़ी बन जाती है और खूब बिकती है। इसके बाद आती है मारुति इग्निस, जो कि साढ़े पांच लाख से नौ लाख बाईस हजार की प्राइस रेंज तक जाती है। लेकिन इस ऑडी कार रेडियस मॉडल, जो कि इसका बेस मॉडल है, ओ एन एन रोड छह लाख में मिल जाता है, जबकि डेल्टा मॉडल 7 लाख में आ जाता है, जो वैल्यू फॉर मनी ऑप्शन बन जाता है, जिसमें 1200 सीसी नेचुरल एसपी रेटेड पेट्रोल इंजन ही देखने को मिलता है, जो पेट्रोल में 18 से 20 तक की माइलेज निकाल देती है, जबकि 180 मिलीमीटर का बेस्ट ग्राउंड क्लियरेंस दिया जाता है, जो हैचबैक गाड़ी होने के बाद भी सबसे ज्यादा है।
यह गाड़ी बेस्ट ड्राइविंग एक्सपीरियंस देती है और गाड़ी में कंफर्टेबल सीटिंग पोजीशन भी मिल जाती है और आज के टाइम सबसे पावरफुल फोर सिलेंडर इंजन गाड़ी है। वहीं पावर और परफॉर्मेंस में भी कम नहीं है और माइलेज भी अच्छी दे देती है, जबकि अपने साइज की वजह से कहीं भी ले जाने के लिए विनियम है, जिसका मेंटेनेंस बिल्कुल आपके बजट में होगा कि सबके बाद इस गाड़ी पर आपको हैवी डिस्काउंट भी मिल जाएगा। मतलब छह लाख से भी कम की ऑनर रोड प्राइस में यह गाड़ी आपको मिल जाती है, जो आज की थ्री सिलेंडर इंजन वाली गाड़ियों के पसीने छुड़वा देती है। इसके बाद अगली गाड़ी आती है Hyundai NIOS भी प्रीमियम फीचर्स और गुड इंटीरियर लुक के साथ आती है, जबकि यह गाड़ी भी मारुति की गाड़ियों को बराबर टक्कर दे रही है। यह गाड़ी पेट्रोल में भी खूब बिकती है और सीएनजी में भी अच्छी पसंद की जाती है। आज के टाइम पर हर वो गाड़ी जो सीएनजी के साथ थोड़ी सेफ और फ्यूचरिस्टिक होगी वो बिक जाएगी, क्योंकि मारुति को लेना एक तो एक मजबूरी है जिनमें कुछ नहीं मिलता, बस माइलेज के नाम पर बिक जाती है, जिनको Hyundai brand पर त्रस्त है। वह इस गाड़ी को लेना कभी नहीं भूलते, क्योंकि गाड़ी में इतने फीचर्स मिलते हैं कि एक बार चलाने वाला भी इसकी तारीफ किए बिना नहीं रह सकता। रोड स्टेबिलिटी के हिसाब से भी गाड़ी अच्छी है और एक रिलायंस गाड़ी मानी गई है। वहीं NIOS गाड़ी में एक सौ पैंसठ मिलीमीटर का ग्राउंड क्लियरेंस भी मिलता है और पेट्रोल में 18 की माइलेज के साथ सीएनजी में 28 की माइलेज भी देती है। वहीं सेफ्टी की बात करें तो इसको ग्लोबल एनकैप से टू स्टार की क्रैश टेस्ट ट्रेडिंग मिलती है, जो उतनी ही सुरक्षित है जितनी मारुति वैगनार या स्विफ्ट। लेकिन इंटीरियर से गाड़ी में अच्छे फीचर्स और अच्छे डिजाइन मिल जाते हैं, जो कि कम पैसों में काफी लग्जरी गाड़ी फील होती है, जिसमें आपका कॉन्फिडेंस लेवल हाई हो जाता है। वहीं गाड़ी का ऑन ऑन रोड प्राइस छह लाख पैंसठ हजार से नौ लाख अस्सी हजार तक जाता है। इसके बाद अगली गाड़ी आती है रेनॉल्ट काइगर और निसान मैग्नाइट। ये दोनों ही गाड़ियां एक ही कैटेगरी की सेम गाड़ियां हैं और सेम थ्री सिलेंडर इंजन के साथ सेम कस्टमर को टारगेट करती है। दोनों में फोर स्टार की क्रैश टेस्ट रेटिंग मिल जाती है और मजबूत मानी जाती है। वहीं पेट्रोल में 18 तक की माइलेज इसीलिए निकाल देती है और सेम टू सेम 205 मिलीमीटर का ग्राउंड क्लियरेंस भी ऑफर करती है। इसी वजह से बहुत पसंद की जाती है, क्योंकि यह दोनों गाड़ियां लुक वाइज काफी वाइड और बोल्ड नजर आती हैं और केबिन स्पेस भी अच्छा मिल जाता है। कम पैसों में एसयूवी गाड़ी की फीलिंग दे देती है, जबकि दोनों ही गाड़ियों की रोड प्रेजेंस भी बेस्ट है। वहीं इनका बेस मॉडल पांच लाख निन्यानवे हजार की एक्स शोरूम प्राइस में आता है। ये थी आज की बेस्ट गुड लुकिंग गाड़ियां। आपको कैसी लगी जरूर बताएं दोस्तों। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।